में बहुत की तरह परवेश करूँगा जैसे स्री किरसन में परवेश कर गया और ऐसा ही हुआ उसमें परवेश हो गया देथे नास कर दिया फिर 242 प्रिष्ट पर ये कति क्लियर करता है कि मैं कैसे परवेश होता हूँ कैसे लीला करता हूँ, यह देखिएगा, चतूरत अंस वही विश्म प्राण, यह शिरी विश्म प्राण है वही, और यह चतूरत अंस, चतूरत अंस और तीसरा अध्याए, शिरी विश्म प्राण, और 242 प्रिष्ट पे हम नीचे फड़ेंगे, यहां देखिए, तीसरा अध पूर्व काल में रसातल में मौने नामक छै क्रोड गंद्रव रहते थे उन्होंने समस्थ नाग कुल के परधान परधान रतन और अजिकार छेन लिये थे गंद्रवों के प्राकरम से अपमानित उन नागे सुरों द्वारा सतूती किये जाने पर उसके सर्वन करने से जिनकी विक्सित कमल सदरस आँखें खुल गई हैं निंद्रा के अंत में जागे हुए उन जलसाई भगवान सर्वदिवेश्वर को परणाम करके उन से नाग गंद्रे कहा भगवन इन गंद्रों से उत्पन हुआ हमारा भै किस परकार सांथ हो तब आदी अनंद रहित भगवान पुरशोतम ने कहा यो नासो के पूत्र यो नासो का जो पूत्र मान दाता है और मान दाता का जो यह पुरकुत्स नामक पूत्र है उसमें परविष्ट होकर मैं उसमें परवेश करकर भूत की तरब परवेश करकर जो पुरकुत्स नामक पूत्र है उसमें परविष्ठ होकर मैं उन संपूर्ण दुष्ट गंधरों का नास कर जूँगा कतिक कंसेप्ट क्लियर हो गया उस पुरकुस्ट नामक पूतर है उसम परविष्ट होकर मैं उन संपून दुष्ट गंधरों का नास कर दूँगा अपने आत्मों ये सारा रहसे अपनी सद्गर्मतों में दुआन है और ये अग्यानी श्री किरसंद के वगत विश्ट जी के भगत शिवजी के भगत जो गुरू जम थे ये हमें यथार्थ ग्यान नहीं बता सके है और आज तक हमें काल के जाल में फसाए रखा तो पुन्यात्माओं ये सपष्ट हो गया कि ये इस परकार स्री किर्शन जी में परवेश कर गया ये कहता है मेरे जनम और करम अलोकिक है ये ऐसे करम करता है ये है किसी के सामने नहीं आता देखिए गार स्रीमत भगवत गीता जैद्याल गोइंद का दोवारा ये अनुवादित है ये जैद्याल गोइंद का इसके अपने साइन है इसमें गीता प्रेस गोरकुषिय परकासित है अब इसके साथ में अध्याय का 24-25 लोग आपको सुनाते है ये देखिएगा अध्याय नमबर साथ शिरीमत भगवत गीता अध्याय नमबर साथ सुलोक नुवर चौविश में बुदीहिन पुरुस मेरे अनुटम आविनासी परंभाव को ने जानते हुई अनुटम माने अनुटम सबस लिखा है संसकर्त में भी अनुटम है अनुटमम और इसम भी अनुटम अनुटम का अरथ चौथी का किस्या का बच्चा बता देगा ऐस रेष्ट गटिया ये कहता है कि मेरा एक अनुटम अविनासी अनि अटल नियम है भावा कि मैं कभी किसी के सामने पर गटनी होता जब एक सारी शिर्ष्टी का करता और पिता अपने बच्चों से छुपा है तो उसमन कोई दोस है ये गटिया नियम ही कहा जाता है अविक्तम माम विक्तिम आपनम मन्यंते मन्यंते ये तिन उन्हें अग्यान कर रखना सारा अविक्तम मुझ अविक्त को मुझ अविक्त को ये विक्ती भाव प्राप्त हुआ मानते हैं मुझे ये किरसन मान रहे है आईम नोट किरसन अब पत्तिस में क्या कहा है यादेख साथ में दैय कहा पत्तिस मा सुनो अपनी योग माया से मैं छिपा हुआ मैं सब के परत्यक्स नहीं होता इसलिए ये है अग्यानी जन समुदाय मुझ जनम रहित अविनासी प्रवेश्वर को नहीं जानता हमने ये लेना है कि मैं अपनी योग माया से छिपा हुआ अपनी योग माया से छिपा हुआ मैं सब के पर्टेक्स नहीं होता और ये मूरख लोग मुझे जनम लिया हुआ मानते हैं श्री करसन मान रहे हैं आयम नोट श्री करसन आपको और एक पर्टेक्स परमान देते हैं कि श्री करसन जी ने गीता जी का बिलकुल ग्यान नहीं था उन्होंने गीताजी का ग्यान नहीं बोला माभारत में एक परमान आता है कि जिसमें कौरों पांडों का युद अंत हुआ कौरों का नास हो गया पांडों को रज प्राप्थ हो गया तो उसमें अरजुन ने स्री करसंदी से कहा कि भगवन आप द्वरका जाने वाले हो हमें कुछ सिख्षा देकर जाओ हम आपके सिस हैं आप हमारे गुरू हैं एक सथसंग करकर जाओ और इस सथसंग में वो ग्यान बताना जो आपने युद के से में गीताजी के रोप में दिया था और मैं भूल गया हूँ उस ग्यान को युद्ध के कारण है श्रीकरसंद जी क्या कहते है कि अर्जुन तू बड़ा ही सरदाहीन है तेरी बुधी अच्छी नहीं है तू ने उस निर्मल ग्यान को याद क्यों नहीं रखा श्रीकरसंद जी कहते हैं कि अब मुझे वो पूरा समर्ण होना संभव जान नहीं पड़ता उस समें तो मैंने योग युक्त होकर उस परमातम ततव का ग्यान दिया था परमातम ततव का अब कोई पूछने वाला हो कि स्रीकरसंद जी युद के समय भेंकर समय में चारों तरफ शेना खड़ी है हैं एक मिन्ट में विनास होने वाला है और वहां तो योग युक्त होगे योग युक्त माने समाधिस्त हो जाना परमातमा से कनेक्शन करके कहता है फिर बोला मने अब तो सांथ समय था बिलकुल पीसफुल टाइम था अब तो वो योग युक्त होने ही पा रहे और युद में योग युक्त होगे जब गयार बुला कहने का भाव ये है कि स्रीकरसंद जी ने कह कह का नहीं पता था जैसे यहां किसी में कोई प्रेट पर्वेश कर जाता है यहां सेंक्डों की संख्या में हजारों की संख्या में आए हैं और वो बोलते हैं पता नहीं मैं वहां था मैं वहां था वहां रहता था और जब वो उस परेत निकल जाता उस आत्मा से उस स्रीर से उस औरिजिनल आत्मा को पता भी नहीं होता मैंने के बोला था और ही बताते हैं कि ऐसे बोला था तूने ऐसे कह रहा था तो उन मैंसे दो चार बात याद रख लेता है कि मैंने ऐसा कहा था लेकिन उससे में उसको कुछ ही यह आद नी था ऐसी दसाष स्ष्रीकर्शन जी की थी इस स्ष्रीकर्शन जी में उसी समय ये काल प्रवेश कर गया पुरकुष में प्रवेश हुआ और जैसे पुरंजय में प्रवेश हुआ अब कोई पूछने वाला हो किस्चिरी करसंजी युद के समय भेंकर समय में चारों तरफ शेना खड़ी है एक मिंट में विनास होने वाला है और वहां तो योग योग तो होगे योग योग तो माने समाजिस्त हो जाना परमात्मा से कनेक्शन करके कहता है फिर बोला मैंने अब तो सांथ समय था बिलकुल पीसफुल टाइम था अब तो वो योग युक्त हो नहीं पा रहे और युद में योग युक्त होगे जब गयान बुला करने का भाव यह है कि स्रीकल सम्जी ने कह कह का नहीं पता था जैसे यहां किसी में कोई प्रेट परवेश कर जाता है यहां सेंक्डों की संख्या में हजारों की संख्या में आए हैं और वो बोलते हैं पता नहीं मैं यह ऐसे हूँ मैं वहाँ था मैं वहाँ था वहां रहता था और जब वो उस परेत निकल जाता उस आत्मा से उस स्रीर से उस औरिजिनल आत्मा को पता भी नहीं होता मैंने के बोला था और ही बताते हैं कि ऐसे बोला था तूने ऐसे कह रहा था ऐसे कह रहा था तो उन मैंसे दो चार बात याद रख लेता है कि मैंने ऐसा कहा था लेकिन उससे में उसको कुछ याद नहीं था ऐसी दसा श्री किर्शन जी की थी इस श्री किर्शन जी में उससे में ये काल परवेश कर गया जैसे पुरकुट्स में परवेश हुआ और जैसे पुरंजय में परवेश हुआ प्रेत वद्ध और पूरा करवा कर इमा भारतमा विनास श्री किरसन के स्रीष से निकल गया अब श्री किरसन कह रहे थे मैं हथियार ने उठाओंगा काल ने रद का प्ईया भी घुमा जिया उठा के और मार डाला दुनिया को तो पुनातमा ओऊ यह सभी काल की जो हना यह लिला थी काल ने ही भरह्म नेही вд्. यह can काल को गीता जिदे दे नॅबर 11 के सलोक नॅबर 32 में कहता है कि मैं काल हूं और शब करनास करने को आए हूं गीता जिद दे नवबर 8 के सलोक नॅबर 13 में कहता है कि ओम इति एक अक्सरम ब्रम विभारन मामन सम्रन ये प्रियाती तोजन दे हम सैयाती परमाम गतिम माम ब्रम मुझ ब्रम का कि वल एक ओम मंत रहे नथिंग ऐलस और जो इसका सिमन करता हुआ श्री छोड़कर जाता है सैयाती परमाम गतिम वो प्रमगती को प्राप्त होता है यानि ओम से मिलने वाला जो सथान, सथी थी, समे, लाब है उसको प्राप्त होता है ओम मुंतर के जाब से ब्रहम लोक प्राप्ती होती है और गीता जी देन्मराट के स्लोक नमर 16 में कहा कि ये ब्रह्म लोग परियंत भी ये सभी पुर्णावरती में हैパुर्णवुक्स पुर्णवक्स प्राफ्ट नहीं करते उनका भी जन्म और मर्टु बना रहता है पुन अक्षिंदे होने पर वो भी पुने लोड कर जन्म मर्टु में आते है इसलिए गीता ग्यान दाता केता अपंदर में जाए कि एक से लेकर चार में के ततो दसी संत के प्राप्ति के उपरांट उस प्रमपद की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद सादक फिर लोटकर संसार में कभी नहीं आते और जिस प्रमेश्वर ने शब बर्भांडों की रुचना की यानि सब का सरजन हार है और उसी की पूजा करनी चाहिए मैं उसी की सरन में हूँ किसी अन्य की पूजा नहीं करनी चाहिए तो अब आपको एक जलग दिखाते हैं श्रीकरशन जी को तो कह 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 भी पता गीता में बोल्या के था देखिएगा संक्सिप्त महभारत पर्थम खंड गीता प्रैस गोरकुर्शे प्रकासित है इसके अन्वादक भी संपादक तथा संसोदक जैदयाल गोईंद का गीता प्रैस गोरकुर्शे पहले आप जी को ये दिखाते हैं कि श्रीकरशन जी ने अपना विराट रूप देखा है पानसो पिन्तारिस ये संक्सिप्त महभारत पानसो त्वारिस पर्षम लेते हैं इसके बाद विदर जी बोले दुरियोदन तुम मेरी बात सुनो देखो श्रीकरशन को कैद करने का विचार नरकासुर ने भी किया था किन तु सब दानों के साथ मिलकर भी वह ऐसा नहीं कर सका फिर तुम इन्हें अपने बल बूते पर पकड़ने का साहस कैसे करते हैं विदर जी का वक्तव समाप्त होने उपर भगवान श्रीकरशन ने कहा दुरियोदन तुम जो अज्ञानतावस्फिय समझते हो कि मैं अकेला हूँ और मुझे दबा कर कैद करना चाहते हो सो याद रखो समस्त पांड़ो और वर्षनी और अंधक वंसिय यादो भी यहीं पर हैं गणाना पड़ते हैं इतना ऐसा कहकर सत्रू दमन स्रीकरशन ने अठास किया बस तुरंत ही उनके सब अंगों में बिजली किसी कांती के अंगुष्टा आकार सब देवता दिखाई देने लगे उनके ललाट में से विर्मा वक्ष में रूप दर बुजाओं से लोग पाल मुख में अगनी देव यादी इत्याजियादी थे उसनिक वाली को श्री किर्सन जी के बहंकर रूप को देखकर जब राजाओं ने भैवित होकर नेतर मुझ लिए केवल दुरुनाचारिय भीश्म विदूर संजे और रिशी लोग ही उसका दर्शन कर सके क्योंकि भगवान ने उन्हें दिवद्रश्टी लेगी थी पुन्यात्मों ये याद रखना कि मा भारत के अंदर परतेक्ष परमान है कि स्री किर्सन जी ने अपना विराट रूप कोरों की सभा में दिखाया था गीता जी अध्याय नमबर 11 के सलोक नमबर 47-48 में ये गीता ग्यान दाता किता है